हेलो गाइस, वेल्कुम एक आशके अडमी, तो डेवल्लप्मेंट रोफ सर्फिक्स की सीरीज में यह हमारा यह स्क्वायर पिरामीड होगा और स्क्वायर पिरामीड भी यह हमारा सेकेंड प्रॉब्लम होगा तो जैसा कि हमारी फर्स्ट प्रव्लम में देखा था यह फी हमारी फ़र्स प्रॉब्लम में अनीकाला था अकर्ष प्रॉब्लम हम Circ देखिए O & 1 यह हमें साफ साफ दिख रही है पिछले वीडियो में यह हमें नहीं दिख रहा था गाइस यह देखिए पिछले वीडियो में O 1 ना दिख कि हमें क्या इसकी face दिख रही थी यह त्रेंगुलर face जिसके कारण से true length हमें फ्रंट व्यू में exact true length नहीं दिख रही थी तो हमने क्या किया था exact true length निकालने के लिए calculate करने के लिए हमने O से एक line horizontal line draw की थी जो कि xy के parallel थी और फिर हमने क्या की थी true length कुछ इस तरीके से निकाली थी तो इस problem में देखते हैं कैसे करेंगे हम इस problem को start करते हैं सबसे पले तो question देख लेते हैं draw the development of surface of the color part of the square pyramid cut by a sectional plane perpendicular to the vertical plane but parallel to the horizontal plane and 40 mm above the horizontal plane all the dimensions are given in the figure below तो यह देखिए 7 mm हमारी axis की height है और यह sectional plane है हमारी सबसे पले यह देखिए कि 40 mm की side है इसकी base की जो इस side है 40 mm की है 70 mm इसकी axis की height है एक sectional plane है जो की ST ST आप देख पारहे हम यहां पर एक sectional plane है जो इस square pyramid को cut कर रही है और वह sectional plane है वह vertical plane के perpendicular है and horizontal plane से इसकी जो दूरी है एबब जो है वह है 40 mm तो let's start our construction guys तो अभी हम क्या करने वालें friends सबसे पहले हम क्या करेंगे true length यह है except यह है जो हमें सामने से दिख रही है तो हमारी true length क्या हो जाएगी O dash and 3 dash यह true length है हमारी O dash 3 dash and O dash 1 dash क्योंकि O dash 1 dash हमें इसकी पूरी edge हमें दिख रही है यह front view में तो यह हमारी true length हो जाएगी जबकि पिछले प्रावलाप में ऐसा नहीं था true length हमने निकाला था मैं इसके लिए accepted video बनाऊंगा paper के आपको बता करेंगा development को अच्छे तरीके से paper holding और उसको open करके बताऊंगा true length हमें कब मिलता है और कब नहीं मिलता है तो don't worry guys तो अभी true length हमारी यह है ओडेस थ्री डेस है तो ओडेस 3 डेस एजए रेडियस मीजर करके हम क्या करेंगे कि इस point पर जो हमने mark किया है एनी length की हम क्या करेंगे एक आर्क बना लेंगे यह देखे राज़ एनी लेंध की हमने क्या कि एक आर्क बना लेंगे आर्क बनाने के बाद क्या करेंगे guys randomly कहीं से भी यह देखे आर्क हमने बनाई है अब क्या करेंगे कि side हमारी कितनी है 40 mm है यह आप देख पा रहे होंगे यह देखें guys side जो हमारी है इस side जो है इसकी जो base है सबसे पहले तो एक है square है तो obviously उसकी side side बराबर होंगी आपस में 40 mm की side side है 1 2 2 3 3 4 & 4 on all जो dimension हो हमारी 40 mm की है तो हम क्या करेंगे यहां पर रखे या कहीं पर भी यहां से माल लीजिए मैं रख कर randomly और एक आर्क लगा देता हूं अब हम क्या करेंगे अगें 2 पे रखे 0.3 find out मतलब मार्क लगाएंगे तो यह हमारी होगी 0.3 naming करेंगे पाद में पहले मार्क लगा लेता है टिक लगा लेता है आर्क लगा लेते हैं जो बोलिये तो अब क्या करते हैं और यहां पर गाइस हमारी आर्क लगानी होगी जो होगे हमारी अगें 1 this is 1 और यहां पर यांपर गाइस हमारी आर्क के इसे भी हम यहां पर मार्क लगा लेते हैं जहां से हमने स्टार्ट किया था तो यह हो गई हमारी फाइनली तैयार ही यह कंस्ट्रक्शन ही हमारी तो अब इसे नेमिंग कर देते हैं और हमें क्या करना है। इंट्स को जैसा कि इसले के दीew में आपकर वैये यह ने हो सबसे पहले कोछ अब हमारे ने यह हमारी यह लाइक होनी चाहिए लाइट होनीन आगि ठीक है लाइन हमारी लाइट होगी डार्क लाइन जो अब हम ट्रॉप करेंगे वह होगी हमारी तो वह लाइन क्या होगी हमारी डार्क लाइन तो यह हो गया गाइस तो यह करने के बाद हम क्या करेंगे इन पॉइंट तो यह जो आर्क है आर्क को हम पॉइंट फूर से मिलाएंगे गाइस तो अब इन 1 2 3 4 अब देखिए गाइस क्या करना है अब देखिए ओ से हमारी A B वे दोनों रेडियस बरावर हैं वी डिस्टेंस है यहां से सारे पॉइंट्स तो ओवन वाली पॉइंट है सबसे तो यह देखिए ओवन वाली यह जो हमारी 40 e-dates at a radius उना ही एक चीज मैं आपको यहां पर बता तो कि the address उना है इसी के पीछे हमारी देखिए यहां पर यहां पर हमारी बीजास और सीट है का हीदम के जाओ लिए स्मॉल बीजास and this will our c-dash small c-dash और d-dash again हमारी यहीं पर आई टी d-dash अब सही है यह देखिए a-dash हमने लिया ठीक है उने मार्क लगाया यहां पर ओके गई अब्दिकी तो गाइस यह देखिए o-a-true length है हमारी o-a-true length पर हम ने क्या किया है एक और जो कि पैरलल है किससे xy-axis से पैरलल है तो हमें कोई bleed नहीं है तो यह हमारी क्या हो जागी मतलब चारो पॉइंट को हम इसी से मार्क करेंगे इस पे भी देखिये गाइस इस पे and 0.3 पे मार्क लगाएंगे सेम मेजर्मेंट and 0.4 पे मार्क करेंगे हम सेम रडियस से and finally 0.1 पे मार्क करेंगे हम सेम रडियस से तो finally what we'll have to do is we have to connect these lines these points actually to get our final development तो यह देखिये टेक्स्ट सबसे कहले हम क्या करते हैं गहांपी इसको naming कर जाते हैं तो यह हम यह दे चुका है capital A, this is our capital B, this is our capital C here, this is our capital D here and finally this is our capital A okay, then finally what we'll do guys, then finally we'll find these points, so our development ready point A to B, this is point B to C, this is point C to D, we have to join point C to D and finally D to A that's it, that's it, that's it guys, so this is our development, this is our final development, यह हमारी final development है अब एक चीज़ धियान रखिये गाई इसमें कि यह जो line होनी चाहिए यह हमारी कि यह 1, B2, C3 and D4, यह क्या होगी यह सारी लाइन रभान दार कुगी तो यह हमारी final development होगी गाईस फीकली बस इतना ही वही तहने नेक्स वीज़ टुटोरियल में तब तक के लिए बाई, if you like this video then don't forget subscribe my channel guys और कुल कोरी हो तो कमेंट बाक्स में तिकना ना भूले, आप अमें टाक्तिक वाल विकास अतना थाइस पर वाचिन एलोट, thank you very much guys, see you in the next video tutorial